हाई एवरीवन वेलकम टू मैं चैनल एवरीथिंग वाउट फैशन आज हम करेंगे कुर्ती पर ट्रेसिंग जिसके लिए मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है इस कपड़े को मैंने आलेडी टू पीसे में कट कर लिया है एक हमारा फ्रंट पार्ट होगा और एक बैक पार्ट य में करेंगे इसकी ट्रेसिंग हम सीधे कपड़े पर करेंगे सबसे पहले हम कपड़े को डबल कोल कर लेंगे तैन उसके बाद open side की और से हम निशान लगाएंगे यहाँ पर मैंने तीरे का निशान लगाया है जो कि 7 इंच है दन स्के बाद हम मुढ्ध का निशान लगाएं साधे साथ इंच आधे इंच ऊपर की तरफ कटिंग में आएगा दन इसके बाद हम एक बॉक्स दियार कर लेंगे बाहर की तरफ हम पॉने एक इंच पर गुलाई के लिए निशान लगाएंगे दन उसके बाद हम अपनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग निशान लगाएंगे मैं यहाँ पर बॉस का निशान नो इंच पर लगाऊंगी वेस्ट का निशान साधी साथ इंच और हिप का निशान सवा नो इंच पर लगाऊंगी हमारी birth 36 है waist 30 है और hip हमारी 37 है हम यह निशान हमारे measurement का force पाट लेंगे इन निशानों को हम मिला लेंगे देन उसके बाद हम घेरा हमारा hip से आधा इंचेक्स चा लेंगे उस निशान को भी मिला देंगे उसके बाद हम कपड़े को उल्ठी तरफ Lemon करके निशानों को एक दूजे एक दूसरे पर रखकर थोड़ा दवाब डालेंगे और दूसरी तरफ निशान लगा लेंगे अब हम इन निशानों को थोड़ा गैहरा कर लेंगे देन उसके बाद हम गले का निशान लगाएंगे हमारे गले की गहराई चुड़ाई हम पौने तीन इंच लेंगे और लंबाई साथ इंच देन उसके बाद पौने एक इंच के मार्जन के साथ हमें यहां पर गुलाई डाल लेंगे गला चाहे आप बाद में बुकरम वाला भी बना सकते हो लेकिन निशान हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हमने यहां पर ट्रेस करनी है पर को इस तरह दिखेगा इसकी बाद हम घेरे का स्थ निकालेंगे और read लंबाई के साथ सेंटर निशान लगाएंगे उपर की तरफ दन घेरे के सेंटर का भी देरेंगे जितनी मजी लंबाई के साथ निशान लगा सकते हो मैंने यहां पर हर एक हर एक निशान का हर एक पार्ट का सेंटर निकाल निकाल कर निशान लगाए हैं आप चाहे तो सीधी एक साइट फिर भी निशान लगा सकते हो यह हमारा सभी निशान लग चुके हैं इसके बाद हम ट्रेस करेंगे मैंने अपनी वीडियो में जो मेटीरियल चाहिए मैं बताया था उसी भर मैंने यहां पर चेह सकते हूँ आपकोई पैंटिंग भी कर सकते हो और कोई भी वेब कर सकते हो एसे निशान मैंने यह साँенное पर ट्रेस कर लिया है से ही I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी, अगर अच्छी लगेगी तो please like, share and subscribe my channel Thank you for watching